Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ Aloo Parval की सब्जी की recipe फिर से शेयर कर रही हूँ, लेकिन आज की जो recipe है वो थोड़ा इजी वे में बताऊंगी, यानी कि आपको बनाना बहुत आसान होगा, थोड़ा सा डिफरेंट होगा। Aloo Parval की recipe इस बार जो बता रही हूँ पहले से अलग होगा। जब आप ये Aloo Parval बनाएंगे तो जैसा कि मैंने बताया ये पराठे पूरी के साथ बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ये चावल के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पाँच आलू ले लिए हैं और सात परवल, तीन टमाटर, दो मीडियम साइज़ के प्याज, पाँच छः लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च और अदरक का टुकड़ा। सबसे पहले यहाँ मसाला रेडी करेंगे, जिसके लिए मैंने लिया है पौना चम्मच छोटा चम्मच हल्दी, डेढ़ चम्मच छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, दो चम्मच देगी मिर्च का पाउडर। पानी डाल करके इसे मिक्स करके घोल करके रख देंगे। ये आराम से तब तक फूल जाएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च सबको एक साथ कूट लेंगे। अगर कूट सके तो कूट लें, नहीं तो आपके पास अगर पेस्ट पेस्ट तैयार हो, यानी मिक्सी में डाला हुआ पहले से पेस्ट रेडी हो, आप वो भी कर सकते हैं। लेकिन यही दो चीज़ कीजिएगा ज़्यादा अच्छा स्वाद के लिए। अब ये भी रेडी हो गया, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से बहुत अच्छी खुशबू आती है। अगर आप कूट के डालेंगे तो पूरा फ्लेवर लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का सब्जी में आने वाला है। अब मैं यहाँ पे फटाफट से जो प्याज है वो रफली चॉप कर रही हूँ, क्योंकि मैं इसे pressure cooker में बना रही हूँ। तो आज कढ़ाई बिल्कुल यूज़ नहीं करने वाली हूँ, pressure cooker में बनाऊँगी और आप इसे बिल्कुल ही इसी तरीके से बनाइए। मैंने पहले भी शेयर किया है Aloo Parval की सब्ज़ी, लेकिन आज जो शेयर कर रही हूँ वो बहुत इजी वे में है, वो भी pressure cooker में है। तो प्याज और टमाटर दोनों को काट लिया है। अब आलूओं को मैंने अच्छे से पील करके और फिर इसे मैं काट लूँगी। उसी तरह से परवल को भी मैं अच्छे से पील करने के बाद वॉश करूँगी, उसके बाद फिर इसे काटूँगी। तो आप सारी चीज़ों को बहुत ही ध्यान से देखें ताकि आपको कोई बनाने में गलती ना हो, ऐसा ना हो कि कुछ एक चीज़ रह जाए और आप फिर सोचें कि नहीं बन पाया आपसे सही। तो सही बनाने के लिए यहाँ देख लें। अब ये आलू जो है मीडियम साइज़ के हैं इसलिए, और pressure cooker में बनाने वाली हूँ, भुनते भुनते काफ़ी गल भी जाता है ये। तो एक आलू के चार भाग किए हैं और एक परवल के दो भाग। अब यहाँ पे तेल गरम किया है, तेल ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने लिया है, रिफाइंड ऑयल है, और इसे एक बार हिला दिया pressure cooker में, बहुत अच्छे से तेल गरम हो गया। फिर मैं डाल रही हूँ आलू को। तो अभी आप समझ गए होंगे मेरे पिछले वीडियो को देख करके, पिछली बार मैंने आलू को उबाला था, आज मैंने आलू को नहीं उबाला है, कच्चे आलू को pressure cooker में डालकर फ्राई किया है। और थोड़ी देर फ्राई करने के बाद इसमें थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल किया है और थोड़ी सी हल्दी डाली है ताकि इसमें एक बहुत अच्छा सा कलर भी आ जाए और नमक डालना बहुत ज़रूरी है, यानी कि स्प्रिंकल करना ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा नहीं। ध्यान इसी बात का रखना है कि नमक थोड़ा थोड़ा करके अभी भी डालेंगे और बाद में सब्जी बनते टाइम में भी डालेंगे। आलू जब बिल्कुल यहाँ भुन गया, यानी कि इसे 70-80 परसेंट बिल्कुल नहीं आपको फ्राई करना है, बस इसे 50 परसेंट तक फ्राई किया। आप देख सकते हैं एक लेयर ऊपर आ जाएगा, पिंक टाइप का हो जाएगा, तब तक इसे फ्राई करना है आपको। अब इसी तेल में मैंने डाला है परवल, तो एक बार अगर तेल डाल देंगे उसी में Aloo Parval फ्राई भी हो जाएगा और सब्जी भी बन जाएगी। परवल में शुरू में नमक बिल्कुल ना डालें क्योंकि बहुत ज़ोर से इसमें मतलब छिट छींटे वगैरह आते हैं। मैंने बस हल्दी डाल दी है थोड़ा सा, और अब दो तीन मिनट भुनने के बाद इसे इसमें मैं नमक स्प्रिंकल कर रही हूँ, जिसमें कि आप देख सकते हैं हल्का सा ये गुलाबी हो भी गया है परवल। तो इसे और दो तीन मिनट भुनेंगे। तो अब जो है ये बिल्कुल आपको फ्राई दिखेगा जब इस तरह से, तब इसे आपको निकालना है। तो इस तरह से आलू और परवल दोनों को मैंने फ्राई किया है। तो परवल तो मैंने पहले भी फ्राई किया था, लेकिन आलू, कच्चे आलू को फ्राई किया है, बस ये फ़र्क है इसमें। और ये फ़र्क है कि pressure cooker में भी बनाया है। अब उसी तेल में मैं डालूँगी इसमें एक छोटा चम्मच जीरा, एक चौथाई छोटा चम्मच हींग, दो तेज़पत्ता और कुछ साबुत गरम मसाले जो भी पड़े हों वो आप डाल दें। फिर इसे कुछ सेकंड्स तक भुनने के बाद इसमें मैंने कटा हुआ प्याज डाला है। फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है और इसे तीन चार मिनट तक यानी हल्का गुलाबी होने तक भुना है। चार मिनट के बाद इसमें मैंने जितना लहसुन अदरक और मिर्ची कूटा था उतना नहीं डाला, बस दो चम्मच डाला है, जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अब और दो तीन मिनट भुनेंगे इसे, ताकि इसमें जो है इसका ये भी लहसुन अदरक और जो हरी मिर्च है वो भी अच्छे से भुन जाए। अब ये हल्का ब्राउन हो गया है। इसी स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ कटा हुआ टमाटर। बस सबसे पहले इसे मिक्स करेंगे और शुरू में ही टमाटर डालने के साथ साथ नमक डाल देंगे। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। नमक हमेशा ध्यान रखिएगा, शुरू में भी बताया अभी भी बता रही हूँ आपको, नमक डालने से ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। तीन चार मिनट के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ वो जो मसाला में पानी डालकर फूलने के लिए छोड़ा था ना, वही। अब ये डाल करके, तो ये तो इतना गाढ़ा था कि ये फॉक या स्पून से नहीं निकला, मैंने हाथ लगाया इस तरह से। फिर इसमें थोड़ा सा पानी भी डाला है और डाल करके इसे मसाले को भूनूंगी अब तीन से चार मिनट तक, ताकि मसाला भी अच्छे से भुन जाए। इसी के साथ मैंने डाल दिया है इसमें कसूरी मेथी। कसूरी मेथी पसंद हो तो डालें, नहीं तो स्किप भी स्किप कर सकते हैं आप। अब ये मसाला भी भुन चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी फ्राई किए हुए आलू और परवल। Aloo Parval डालने के बाद इसे पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भुनूंगी मैं। और ज़रूरत पड़ी तो आप इसमें, आपको लगता है कि ये चिपक रहा है तो दो तीन चम्मच आप इसमें पानी डालकर भून सकते हैं, जैसा कि मैंने भी किया है।
और फिर इसे दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए ढक्कन से ढक दिया। फिर ढक्कन हटाया और इसमें अब आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से भुन गया है। और क्योंकि ये pressure cooker है, कढ़ाई की तुलना में ये इसमें जल्दी से आप सिर्फ बिना कवर किए भी अगर पकाएंगे तो जल्दी पकेगा। तो यहाँ थोड़ा सा जो है pressure cooker मुझे लग गया, इसलिए पानी थोड़ा सा छलक गया, यानी कि गर्म pressure cooker लग गया। आप सावधानी बरतें इस बात के लिए, होता है ऐसा। पानी डालकर मिला दिया और हाई फ्लेम कर दिया है एक उबाल आने तक के लिए। जब इसमें उबाल आ गया तो इसमें मैंने आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाला है और उसके बाद इसका जो है ढक्कन लगा दिया और एक सीटी आने तक सिर्फ, बस इससे ज़्यादा नहीं लगाना है। एक सीटी आने के बाद फ्लेम को यानी कि ढक्कन को खोल दिया है और फ्लेम तो ऑलरेडी बंद ही पहले कर दिया था। धनिया का पत्ता डाला है और इसे सर्व किया है। आपकी मर्ज़ी है, आप रोटी के साथ खाएं, पराठे के साथ खाएं। पराठे के साथ भी मैंने बताया बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आज मैंने इसे खाया है चावल के साथ। अगर ऐसी सब्जी बनेगी तो आप चावल के साथ इसे बहुत अच्छे से खा सकेंगे। और मैं जब भी ऐसी सब्ज़ी बनाती हूँ, चावल के साथ बनाती हूँ, तो ना तो मैं दाल बनाती हूँ और ना ही और कुछ, काफ़ी है। आप खुद ही बताइएगा कि क्या इस तरह की सब्ज़ी के साथ कुछ और भी कमी रह गई है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब। धन्यवाद।